Hello friend, welcome to SD tutorial YouTube channel. Friends, हम लोग CIVICS का प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर रहे हैं। ये तीसरा प्रैक्टिस सेट है जो आपके टीजीटी, पीजीटी सभी एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होगा। इसके पहले का दो पार्ट आप लोग प्लेलिस्ट में जा करके देख सकते हैं, जो आपके एग्जाम आगामी एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्प करेगा। तो फ्रेंड, वीडियो को शुरू करते हैं और आज का पहला प्रश्न देखते हैं। इकतालीसवां नंबर प्रश्न है। इसके पहले का जो चालीस प्रश्न है दो पार्ट में हम लोग पढ़ चुके हैं, उसको आप लोग जो है प्लेलिस्ट में जा कर के देख सकते हैं। तो इकतालीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन संरचनावादी नहीं है? तो संरचनावादी जो था वो ग्रीन नहीं था, ठीक है। ग्रीन जो थे आदर्शवादी थे, ठीक है, इसको याद रखिएगा। ग्रीन एक आदर्शवादी लेखक थे और दुर्खीम, वेबर, मार्क्स ये सब जो है संरचनावादी थे, ठीक है। तो ए ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। बयालीस नंबर प्रश्न है, किसने विचारधारा को भ्रामक चेतना कहा? तो सही उत्तर हो जाएगा आपका मार्क्स ने, ठीक है। बी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा, ठीक है। मार्क्स ने कहा था कि जो विचारधाराएं होती हैं वो भ्रामक चेतना होती हैं, भ्रम में व्यवस्थित रहती हैं, ठीक है। तो बी ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। तिरालीस नंबर प्रश्न है, तुलनात्मक राजनीति के क्षेत्र के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? यहाँ पर गलत कथन पूछा है, तो ऑप्शन ए में दिया है तुलनात्मक राजनीति आदर्श राज्य की स्थापना करती है, तो ये बिल्कुल गलत है, ठीक है। जब पहला ही गलत हो गया तो ऑप्शन नंबर भी ए सही हो जाएगा, ठीक है। लेकिन बी सी भी देख लेते हैं, तुलनात्मक राजनीति राजनीति जो होती है विश्व को कम भ्रांतिपूर्ण बनाती है, तो बिल्कुल सही है। तुलनात्मक राजनीति इस पूर्वाभास में मदद करती है कि विश्व किस ओर अग्रसर है, ये भी सही है। और जो तुलनात्मक राजनीति उन संस्थाओं और प्रथाओं को बनाती है जो हमारी अपनी से बेहतर या बदतर है, तो ये भी सही है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए इसमें से गलत हो रहा है, तो सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। चवालीस नंबर प्रश्न है, कैपिटलिज्म, सोशलिज्म व डेमोक्रेसी नामक पुस्तक की रचना किसने की थी? ये तीनों जो नाम है एक ही पुस्तक का नाम है, ठीक है। बहुत लोग कंफ्यूजन में कैपिटलिज्म को जो है मार्क्स द्वारा करके चले आते हैं, ठीक है, मार्क्स द्वारा करके चले आते हैं, जो ये बिल्कुल आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। इन तीनों ये तीनों नाम एक ही पुस्तक है और इसको लिखा था या शुम्पीटर ने, ठीक है। तो ए ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। कैपिटलिज्म, सोशलिज्म व डेमोक्रेसी नामक पुस्तक एक ही पुस्तक है, वो शुम्पीटर ने लिखा था, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं उस पुस्तक को, ठीक है, देख लीजिए, कैपिटलिज्म, सोशलिज्म और डेमोक्रेसी, ये जो है जोसेफ ए शुम्पीटर के द्वारा लिखा गया था, ठीक है। और ये तीनों नाम एक ही पुस्तक का है, ठीक है। पैंतालीस नंबर प्रश्न है, लोकतंत्र में किसका प्रकार या हित स्पंदन है?
तो सही उत्तर हो जाएगा आपका दबाव समूह का। ठीक है, दबाव समूह जो होता है वो लोकतंत्र में स्पंदन का कार्य करता है, अर्थात अर्थात छनाई का काम करता है। ठीक है, स्पंदन का अर्थ होता है छनाई। ठीक है, तो दबाव समूह इसका सही उत्तर हो जाएगा। छियालीस नंबर प्रश्न है, तुलनात्मक राजनीति के दृष्टिकोण के रूप में संस्थापरकवाद इस तथ्य से सीमित है कि, तो इसमें से सही का सही विचार को चुनना है। तो सही विचार इसमें कौन कौन सा हो जाएगा? शक्तिधारक जो निर्णय लेते हैं वे संस्थागत मानकों द्वारा स्वीकृत होते हैं पर निर्धारित नहीं होते हैं। ठीक है, उस संस्था द्वारा उनको स्वीकृति दी दे दी जाती है लेकिन निर्धारित नहीं की जाती है। तो ये बिल्कुल सही है तुलनात्मक राजनीति के दृष्टि से। ठीक है, सभी देशों में लोकतांत्रिक व्यवस्था नहीं होती, तो ऐसी कोई बात नहीं है। सभी देशों में लोकतांत्रिक व्यवस्था नहीं होती तो बिल्कुल सही है। ठीक है, कोई ज़रूरी नहीं है कि सभी देशों में लो, लोकतांत्रिक व्यवस्था हो। अब आप देख लीजिए राजतंत्र है वहाँ पे इंग्लैंड में। ठीक है, तो ये भी आपका सही हो जा रहा है। सभी देशों में लिखित संविधान नहीं होता है, तो ये ज़रूरी नहीं है। ठीक है, तो ये गलत हो जा रहा है आपका। ठीक है, तो इसमें से सही का चुनाव करना है, तो सही चुनाव जो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए और दो सही हो जा रहा है। ठीक है, तो इसमें से डी कूट आपका सही हो जा रहा है। ठीक है, ये जो लिखा है सभी देशों में लिखित संविधान नहीं होता है, तो ऐसा कोई बात नहीं है। राजतंत्र ही हो भले होता है, लेकिन वहाँ पर भी उस तंत्र के लिए जो है कुछ मानक निर्धारित किए जाते हैं, कुछ लिखित संविधान बना लिए जाते हैं। ठीक है, तो ये जो है औचित्य सही नहीं हो रहा है। ठीक है, तो ये गलत हो जा रहा है आपका। कूट नंबर एक और दो सही हो जाएगा, तो केवल डी आंसर आपका सही होगा। सैंतालीस नंबर प्रश्न है, किस राजनीति शास्त्री ने सामाजिक गतिशीलता, सामाजिक विभेदीकरण, आर्थिक परिवर्तन व राजनीतिक परिवर्तन को आधुनिकीकरण की विशेषताएं माना है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है और कई बार ये पूछा जा चुका है। तो ये किसने माना है? तो ये एस एन आई आइसेनस्टाट ने माना है। ठीक है, तो ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, एस एन आई से स्टार्ट। ठीक है, तो ए ऑप्शन इसमें आपका सही होगा। अड़तालीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा राजनीति शास्त्री राजनीतिक विकास की अवधारणा से संबंधित है? तो राजनीतिक विकास की अवधारणा से इल्चमैन और लासवेल दोनों संबंधित थे। ठीक है, यहाँ पे दोनों आंसर सही हो रहा है। ठीक है, इसको आयोग द्वारा जो है सबको कॉमन अंक दिया गया था। ठीक है, ये प्रश्न पूछा क्या था आपका, Assistant professor प्रवक्ता का जो परीक्षा हुआ था 2014 में, उसमें इसको जो है पूछा गया था। 12 मार्च 2015 को इसमें इसकी परीक्षा हुई थी, ठीक है। तो आयोग द्वारा इसको जो है सबको कॉमन अंक दिया गया था और ये जो है राजनीतिक विकास की अवधारणा से संबंधित दोनों थे, ठीक है, इल्चमैन और लासवेल दोनों का नाम आता है। तो इस प्रश्न को आप लोग गलत मानिएगा और इसको याद रखिएगा कि राजनीतिक विकास की अवधारणा मुख्य रूप से ये दोनों लोग ने दिया था, इनको याद रखिएगा। कभी-कभी आ जाएगा कि कौन दिया था, कोई किसी एक का नाम रहेगा तो आप लोग सही कर सकते हैं इसमें। उनचासवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सुबर्ट द्वारा प्रशासकों की कोटियों में सम्मिलित नहीं किया गया? ठीक है, प्रश्न को एक बार और देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा सुबर्ट द्वारा प्रशासकों की कोटियों में सम्मिलित नहीं किया गया है? सुबर्ट ने एक प्रशासक की श्रेणी निकाली थी, ठीक है, उसको कोटि में विभाजित किया था, तो वो कौन सा कोटि है जो इसमें सम्मिलित नहीं किया गया था? तो लोकतांत्रिक को जो है इसमें सम्मिलित नहीं किया गया था, ठीक है। विवेकशीलता, वास्तविकवादी, आदर्शवादी, ये सभी सम्मिलित थे, लेकिन लोकतांत्रिक को उन्होंने इग्नोर कर दिया था। तो ए ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। पचासवां नंबर प्रश्न है, चुनाव सुधारों हेतु भारत में किस वर्ष जगन्नाथ राव समिति का गठन किया गया था? तो ये किया गया था 1971 में, ठीक है, 1971 में किया गया था और 1972 में इन्होंने अपनी रिपोर्ट सौंपी थी, प्रस्तुत की थी, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। 1971 में इन्होंने गठन किया गया था इस जगन्नाथ राव समिति को और 1972 में अपना प्रतिवेदन इन्होंने सबमिट किया था। इक्यावन नंबर प्रश्न है, polity of the develop developing area, ठीक है, polity of the developing area नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके पुस्तक थे आलमंड और कॉलमैन, ठीक है, आलमंड और Coleman, polity of the developing area, ठीक है, तो याद रखिएगा डी ऑप्शन इसमें आपका सही होगा। बावन नंबर प्रश्न है, निम्नांकित कथनों पर विचार कीजिए। तीन कथन दिए गए हैं, उन कथनों में से सही का चुनाव करना है। तो पहला है, ग्रामसी शासक वर्ग की आध्यात्मिक और सांस्कृतिक सर्वोच्चता पर अधिक बल देता था, तो बिल्कुल सही है, ठीक है। ग्रामसी के अनुसार वर्ग व्यवस्था केवल असमान आर्थिक और राजनीतिक शक्ति पर आधारित थी, बिल्कुल ये गलत है, ठीक है। ऐसा आर्थिक का तो उन्होंने कोई बात ही नहीं कहा था पहली बात, ठीक है, और राजनीतिक शक्ति का भी कोई बात नहीं कहा था, ठीक है। और तीसरा है इसमें ग्रामसी का कहना कि नागरिक समाज द्वारा ही पूंजीवादी वर्चस्व के मूल्यों और मान्यताओं का प्रसार किया जाता है, तो ये बिल्कुल ये भी कथन सही है, ठीक है। तो पहला और तीसरा आपका सही हो जा रहा है, तो डी आपका सही हो जाएगा, केवल एक और तीन इसमें से सही है, दूसरा ऑप्शन इसमें से गलत है।
तिरपन नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन विकास के परंपरागत दृष्टिकोण से संबंधित नहीं है? तो परंपरागत दृष्टिकोणवादी जो लेखक थे वो स्मिथ थे, माल्थस थे और रिकार्डो भी थे, ठीक है, और फ्रेडरिक लिस्ट जो थे वो नहीं थे, ठीक है। तो ए ऑप्शन इसमें आपका सही होगा, ठीक है, ए ऑप्शन इसमें से सही होगा, ये नहीं थे, ठीक है। परंपरागतवादी, परंपरागत जो दृष्टिकोण की अवधारणा बनाई गई थी उसमें फ्रेडरिक लिस्ट नहीं थे। चौवन नंबर प्रश्न है, निम्नांकित कथनों पर विचार कीजिए। तीन कथन दिए गए हैं और इसमें से सही का चुनाव करना है। तो पहला है, बेंथम का मानना है कि मनुष्य उपयोगिता की अधिकाधिक वृद्धि करते हैं, तो ये तो सही है। दूसरा है, बेंथम महिलाओं के मताधिकार का पुरजोर समर्थन करते थे, तो ये बिल्कुल गलत है, उन्होंने महिलाओं के मताधिकार का समर्थन नहीं किया था, ठीक है। दार्शनिक उग्रवादी बेंथम के अनुयायी थे, बेंथम दार्शनिक उग्रवादी बेंथम के अनुयायी थे, ठीक है, तो ये भी बिल्कुल सही है, ठीक है। बेंथम जो है दार्शनिक उग्रवादी था ही, ठीक है। तो पहला और तीसरा इसमें से सही हो रहा है, तो बी ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा, केवल एक और तीन। अंतिम प्रश्न है आज का। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। ऐसे ही प्रैक्टिस सेट हम लोग सॉल्व करते रहेंगे और आगामी परीक्षा के लिए एकदम मजबूती के साथ हम लोग आगे बढ़ेंगे। तो अंतिम प्रश्न है आज का पचपन नंबर, कौन सा देश अध्यक्षात्मक व संसदीय प्रणालियों का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण है? अध्यक्षात्मक और संसदीय, तो भारत, कनाडा, इंग्लैंड और फ्रांस में कौन सा होगा? तो फ्रांस है, ठीक है। फ्रांस में अध्यक्षात्मक व संसदीय प्रणाली दोनों विधियों को अपनाई जाती हैं, ठीक है। तो सी ऑप्शन इसमें से सही होगा। तो फ्रेंड्स, पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद।